Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Metro Brands की ओर से जून क्वार्टर के फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। स्टैंड अलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुके हैं। आज के इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे। चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे गाइस जो डिविडेंड कंपनी का आया हुआ था उसका रिकॉर्ड डेट फिक्स कर दिया गया एक सितंबर 2023 का, लेकिन कितना अमाउंट का है गाइस ये अभी नहीं बताया गया, लेकिन फाइनल डिविडेंड है और ये एनुअल जनरल मीटिंग में जो है उसने यहाँ पे डे, डेट से जो है डिक्लेयर किया है। अगर डिक्लेयर किया है तो उसका रिकॉर्ड डेट एक सितंबर 2023 का रखा गया। तो हम लोग चलते हैं कंपनी के फिनेंशियल रिजल्ट्स पे, जो कि नंबर पहले गाइस हम लोग कंसोलिडेटेड रिजल्ट्स को कवर करेंगे। करोड़ में नंबर्स है। इनकम है 596.8 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 562.8 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 517 करोड़ का इनकम था। Quarter on quarter year on year दोनों में तेजी देखने को मिल रहा है। एक्सपेंसेस 468.86 करोड़ का जून 20 पिछले क्वार्टर में 468 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 377 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में expenses as it is same है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में बहुत ज़्यादा इंक्रीज हुआ, जिसके कारण प्रॉफिट्स में गिरावट आई है, जो कि ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 128.2 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 94.5 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 139.7 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में तेजी है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में डाउन है क्योंकि एक्सपेंसेस कंपनी का बहुत ज़्यादा हुआ इनकम के अकॉर्डिंग। जिसके बाद यहाँ पे नेट प्रॉफिट निकल के आया है 93.5 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 68.7 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 105.7 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में तेजी है, ईयर ऑन ईयर में डाउन देखने को मिला है। ईपीएस 3.4 रुपीज़ का है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर में तेजी है, ईयर ऑन ईयर में डाउन देखने को मिल रही है। तो गाइस कंपनी का जो कंसोलिडेटेड रिजल्ट्स आया है एवरेज, क्योंकि क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन देखने को मिल रहा है। अगर हम इसके स्टैंडर्ड रिजल्ट्स को कवर करेगा तो नंबर जो है करोड़ में है। इनकम है 571.7 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 533 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 506 करोड़ का इनकम था। Quarter on quarter year on year दोनों में तेजी देखने को मिल रहा है। एक्सपेंसेस 429 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 424 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 368.6 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में तो यहाँ पे एक्सपेंस इंक्रीज है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में एक्सपेंसेस भी इंक्रीज किया। इसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 142 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 108.8 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 137.7 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में तेजी देखने को मिल रहा है। नेट प्रॉफिट 106 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 81.6 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 103 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। ईपीएस कंपनी का 3.89 रुपीज का है, quarter on quarter year on year दोनों में तेजी देखने को मिल रहा है। तो गाइस यहाँ पे देखिए सिर्फ कंसोलिडेटेड का क्वार्टर ऑन क्वार्टर की प्रॉफिट में जो है तेजी था, लेकिन ईयर ऑन ईयर में थोड़ा सा प्रॉफिट में इंपैक्ट थोड़ा सा गिरावट आई थी, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर में तेजी था। तो यहाँ पर और स्टैंडर्ड में भी बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट पेश किया। तो यहाँ पे गाइस कंपनी अच्छी रिजल्ट पेश किया। तो हम लोग वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.